हालांकि अगर हम पूरी नगरी को देख लें तो रामलला का मंदिर तो है, साथ में गुप्तार घाट है, मणिपर्वत है, मतलब समूची नगरी में कोई ना कोई ऐसी जगह ज़रूर है जो उस काल की याद, उस युग की याद दिलाती है और हर एक के मन में आस्था में बसती है। तो इसीलिए हम पूछ रहे हैं कि अगर अयोध्या नगरी में केवल श्री Ram Mandir या फिर पूरी नगरी कुछ ऐसी हो।
अयोध्या में भगवान रामलला विराजमान हैं और जब वो विराजमान हैं तो उनके जैसा महाराज जी ने सब कहा है उसके अनुरूप अयोध्या का निर्माण होगा। हवाई अड्डा बनने जा रहा, बहुत बड़ा इंटरनेशनल हवाई अड्डे की पट्टी बन रही है, सब अधिग्रहण हो चुका है, वहाँ पर उसका निर्माण होगा। दूर दूर तक हमारे प्रदेशों के जो आ, मुखिया हैं वो अपना अतिथि गृह बना सकें, उनके लिए भी ज़मीन आवंटित की जा रही है, ऐसी व्यवस्था हो रही है ताकि उस राज्य के लोग, बड़े लोग, संपन्न लोग, गरीब लोग, ये सब आ करके वहाँ रह सकें, अपने राज्य के अनुसार वो अपना भोजन उनको मिले, ये सब चिंताएं हो रही हैं। और इसमें हमने कहा ना, निर्माण में भी समय लगता है। 6 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को हटाने में तो देर नहीं लगा, सड़ा गड़ा था उसको हटा दिया गया। किसने हटाया, क्या हटाया, ये विषय अलग का है, लेकिन हट गया। और ये भी बात शाश्वत सत्य है, अगर हटता नहीं तो Ram Mandir के निर्माण की शुरुआत भी नहीं होती। आज जो हम स्वप्न देख रहे हैं वो भी साकार नहीं होते। तो ऐसी अयोध्या नगरी में अब सब कुछ वहाँ विकास होने वाला है। अब ये बात ठीक है कि ये चार साल पाँच साल में सब हो जाएगा, ये कहना कठिन है, उसके लिए समय लगेगा, समय देना पड़ेगा, लेकिन सतत प्रयास हो रहा है। हमारे मुख्यमंत्री जी आए दिन अयोध्या जा रहे हैं और जब जाते हैं तो भगवान रामलला के दर्शन करते हैं, हनुमान गढ़ी जाते हैं, कम से कम ये आते, और जो वहाँ के कुछ प्रमुख संत हैं, बुजुर्ग साधु हैं, उनके यहाँ जाते हैं, मिलने के लिए जाते हैं। तो चिंता करने की ज़रूरत नहीं है ज़्यादा, बस शुभकामनाओं की ज़रूरत है। शुभकामनाएं मिलती रहें, बाकी काम राम भक्तों पर छोड़ दीजिए, हम सब लोग हैं, उसको करेंगे।
शुभकामनाएं सबकी साथ है ना आचार्य जी, क्योंकि देखिए विवाद की बात कह के सालों सालों तक उपेक्षित रखा गया नगरी को, ये तो सत्य है। अदालत का निर्णय आया उसके बाद से वहाँ पर निर्माण की बात और निर्माण कार्य कैसे होगा वो तो हुआ, लेकिन उससे पहले तो लोग जाना भी नहीं पसंद करते थे। जो नेता थे बड़े-बड़े, वो चुपचाप से जाकर अपना जहाँ पर भी, हालांकि हनुमानगढ़ी में तो, और हनुमानगढ़ी से महंत राजू दास जी भी हमारे साथ हैं, यहाँ पर पहुँचते तो थे, लेकिन दिक्कत ये होती थी कि नगरी में लोग सब बोलते रहते थे कि हमारे पास तो एक यहाँ पर ड्रेनेज सिस्टम तक नहीं यहाँ पर बना हुआ है। इतना नहीं ध्यान दिया जाता था अयोध्या नगरी के लोगों पर। पर अब सबको लग रहा है कि चीज़ें, अब वो बोल ही रहे हैं कि उम्मीद ही नहीं, बस हमारे साथ कामना भी कीजिए।
देखिए, भव्यता की दृष्टि से जो कुछ किया जा रहा है सरकार के, आ, सरकार के प्रयासों से और तमाम <clears throat> ट्रस्ट के प्रयासों से, ये अच्छी बात है। लेकिन दिव्यता की दृष्टि से, आस्था की दृष्टि से, श्रद्धा की दृष्टि से अयोध्या की जो रज है, मिट्टी है, वह भी शीश महल से ज़्यादा कीमती है। दूसरी बात यह है, आप बार-बार जो मेरी तरफ देख करके ये पूछना चाहती हैं कि बधाई दे दीजिएगा, शुभकामनाएं दीजिएगा, अरे भाई राम हमारी आस्था के आधार हैं, भाजपा के राम थोड़े ही हैं केवल। या ये कहना चाहते हैं आप कि जब से BJP का जन्म हुआ है भगवान राम की पूजा तो उससे पहले भी होती थी। भारतीय जनता पार्टी के Ram Mandir आंदोलन से लेके आज तक उसके जो ध्वजवाहक रहे हैं वो आपके मंच पे मौजूद हैं, Vinay Katiyar जी। इनके उस प्रयास को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता है, लेकिन राम से सब हैं, हमसे राम नहीं हैं, हम सब राम से हैं। मैं आपको याद दिला दूं, आप मेरी तरफ बार-बार जो इशारा कर रही हैं, मैं बताना चाहता हूं कि भगवान श्री राम जन्मभूमि मंदिर का जो निर्माण का एजेंडा है, ये भारतीय जनता पार्टी के एजेंडे में पालमपुर हिमाचल प्रदेश में जब इनका सतासी अट्ठासी का सम्मेलन था तो उसमें आया, तो उससे पहले तो ताले खुल चुके थे, शिलान्यास भी हो चुका था। ये एक अलग विषय है। कांग्रेस के किसी नेता ने या किसी विपक्ष के नेता ने ये कब कहा कि Ram Mandir नहीं बनना चाहिए? दाऊदयाल खन्ना जी मिनिस्टर थे, मुजफ्फरनगर में उन्नीस सौ तिरासी में एक जनसभा हो रही थी, तो इंदिरा गांधी प्राइम मिनिस्टर थी, उनका चिट्ठी लेकर के वो उस सभा में गए थे और prime minister of India Indira Gandhi ji की चिट्ठी पढ़ी गई थी उसमें। शायद Vinay Katiyar जी को ये स्मरण होगा। राम को किसी एक पार्टी से, किसी एक जाति से, किसी एक वर्ग से, किसी एक धर्म से, किसी एक राष्ट्र से जोड़ना भी ठीक नहीं है।
देखिए आप, आप उसको देखिए, आप इस विषय को नहीं नहीं आप आप इस विषय को अन्यथा ले लिए।
अखिल कोटि ब्रह्मांड नायक राम है। बस विनय जी, मैं, मैं, मैं बस दो दस सेकेंड,
मैंने ऐसा कोई वाक्य बोला नहीं।
आपने नहीं।